हेलो दोस्तों, आज हम बात करते हैं आयुश्मान खुराना की आने वाली फिल्म चंटिगट करे आशिकी के ट्रेलर के बारे में जिसे आज लॉंच किया गया है फिल्म का टाइटल बढ़ा इंट्रेस्टिग है चंटिगट करे आशिकी वैसे तो हर इस्टेट में भारत के चाहे वह कोई भी इस्टेट हो हर इस्टेट में आशिकी होती है लेकिन बॉलिवूड वालों को पंजाबी कल्चर, पंजाबी लेंग्वेज से बैयत खासा ही प्रेम है इसलिए बॉलिवूड में अधितर गानों में कहिना गई पंजाबी टच या कहानिक में कहिना गई पंजाबी कल्चर को रखा जाता है तो ऐसी ही पंजाबी कलचर पर बेड़ फिल्म है चंडिगट करे आशिकी जिसमें आप आयुश्मान खुराना को देखेंगे फिल्म के ट्रेलर से यह कहा जा सकता है कि आयुश्मान खुराना ने इस फिल्म के लिए अपने गेट अप को बहुत चैंज किया है और अपने लूप को चैज़ करने के लिए काफी महनत की है क्योंकि वह फिल्म के अंदर एक जिम ट्रेनर एथलीट के रूप में नजर आने वाले है इस कारण उनकी अच्छी खासी डॉले शॉले वाली बॉड़ी भी आपको फिल्म में देखने को मिलेगी फिल्म में पहली बार आयुषमान खुराना के साथ नजर आएंगी वानी कपूर जो की एक जुमबा टीचर के रूप में फिल्म में दिखाई जाने वाली है अब इन दोनों की लविश्टोरी पर ही बेजड होने वाली है यह फिल्म कि कैसे इन दोनों में प्यार होता है और कैसे आयुशमान खुराना वानी कपूर से शादी करना जाते हैं और उन दोनों की शादी के बीच में क्या क्या प्रॉब्लम्स या इसी क्या बात है जिससे उनकी शादी के बीच में रुकावटे आ रही है अगर आप आयुश्मान खुराना के फैन है तो आपको थोड़ी सी निराशा जरूर होगी क्योंकि पिछली जितनी भी फिल्में आपने आयुश्मान खुराना की देखी होगी अधिकतर फिल्मों में आयुश्मान कुराणा ने कुछ ना कुछ नया डिफरेंट टॉपिक या नये सब्जक्ट की कहानी के साथ वो हमेशा बड़े पड़े परदे पर आये हैं लेकिन जब आप यहर ट्रिलर देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि डायरक्टर अबशेख कपूर ने फिल्म की कहानी के साथ ज्यादा परियोग नहीं किया गया है एक नॉर्मल लवी स्टोरी को पंजाबी टच के साथ दिखाया गया है हाँ लेकिन इस बार परियोग किया गया है आयुष्मान कुराणा के गैट अप और लुक के साथ आपको ट्रेलर से ज्यादा अगर कुछ पसंद आएगा तो वो है आयुष्मान कुराणा और वानी कपूर की जोड़ी और आयुष्मान कुराणा का गैट अप और लुक तो यहाँ बात थी आज रिलीज हुए ट्रेलर चंटी गट करे आशीकी के बारे में जल्दी मुलाकात होगी नए किसी ट्रेलर या फिल्म्स के रिव्यूस के साथ तब तक के लिए मैं आपसा दोस्त निखिल आपसे विदा चाहूँगा सलाम नमस्ते जैहिं जैबारत